अधिकतर लोग अपने जीवन को सही ढंग से व्यतीत करने के लिए मेहनत करते हैं, ताकि अपने क्षेत्र में सफलता हासिल हो और तरक्की होती रहे, स्वास्थ्य ठीक रहे। इसके लिए अपना ध्यान भी रखते हैं, डॉक्टर से सलाह भी लेते रहते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी जब घर परिवार में कष्ट संकट का लगातार साया रहे, जीवन सुखमय नहीं बीतता है, तो लोग ज्योतिष शास्त्र के शरण में जाते हैं। उसके बाद ज्योतिष शास्त्र के जानकार व्यक्ति के कुंडली और ग्रहों की चाल के अनुसार अलग-अलग उपाय बताते हैं। इन्हीं उपायों में से एक उपाय है 14 mukhi rudraksha. पटना के मशहूर ज्योतिषविद डॉक्टर Shripati Tripathi बताते हैं कि रुद्राक्ष को भगवान Shiv का महाप्रसाद माना जाता है। 14 mukhi rudraksha को सिर्फ Bholenath का ही नहीं बल्कि संकट मोचन हनुमान का भी आशीर्वाद प्राप्त है।
भगवान Shiv का महाप्रसाद माने जाने वाले रुद्राक्ष को विधि विधान से धारण करना शुभ माना जाता है। इससे कार्य क्षेत्र में तरक्की मिलती है और परिवार में भी सब कुछ ठीक रहता है। 14 mukhi rudraksha के बारे में कहा जाता है कि इसे भगवान Shiv ही नहीं Hanuman Ji का भी आशीर्वाद मिला हुआ है। पौराणिक शास्त्रों में इसे देवमणि या महाशनि के नाम से भी पुकारा जाता है। मान्यता है कि इसका उदय भगवान महाकालेश्वर के तीसरे नेत्र से गिरे हुए अश्रु से हुआ था। कहते हैं कि जिस तरह भगवान Shiv की तीसरी आंख से बुरी शक्तियों को नाश होता है, उसी तरह इस रुद्राक्ष को धारण करने से जीवन में बनी हुई निगेटिविटी दूर होती है। अगर इसे गंगाजल की मदद से अभिषेक करके जरूर पहने। यदि आप शिक्षा जगत से जुड़े हुए हैं और आप प्रोफेसर या फिर अध्यापक हैं तो आपको अपने करियर में सफलता पाने के लिए छह मुखी और 14 mukhi rudraksha को धारण करना चाहिए। कहते हैं कि जो व्यक्ति पूरे विधि विधान के साथ 14 mukhi rudraksha को धारण करता है उसे नकारात्मकता दूर रहती है उससे, और ये उसे आध्यात्मिक सार भी प्रदान करता है। 14 mukhi rudraksha को पहनने से शारीरिक लाभ मिलते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस रुद्राक्ष को धारण करने के बाद हड्डियों और मांसपेशियों में हो रहे दर्द से राहत मिलती है। साथ ही ये हमें अन्य कई स्वास्थ्य संबंधी बीमारियों से बचा कर रखता है। अगर जीवन में शनि की साढ़े साती दस्तक दे जाए तो लंबे समय तक आर्थिक एवं शारीरिक रूप से परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 14 mukhi rudraksha से शनि की साढ़े साती के प्रभाव से बचा जा सकता है।
पटना से Local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।